Hello everyone, welcome back to all about learning. आज की इस वीडियो में देखने वाले प्रोसीजरल Oriented Programming और Object Oriented Programming में डिफरेंस, जो कि Unit 1 का Object Oriented Programming का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके सेमेस्टर EXAM में 10 नंबर का लगभग पूछता है हर बार। तो चलिए हम देखते हैं क्या डिफरेंस होती है। तो पहला डिफरेंस की बात करें तो पहला डिफरेंस है program is divided into small part called function. जो प्रोसीजरल प्रोग्राम होता है उसमें जो आपका प्रोग्राम होता है वो स्मॉल पार्ट में डिवाइड होता है, उसको क्या बोलते हैं हम, फंक्शन बोलते हैं। और जो Object Oriented Programming होती है उसमें प्रोग्राम को हम स्मॉल पार्ट में डिवाइड करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, Object बोलते हैं। और जो प्रोसीजरल प्रोग्राम होता है वो हमारा, अ, टॉप डाउन अप्रोच को फॉलो करता है। कौन सा अप्रोच फॉलो करता है, टॉप डाउन। टॉप डाउन का मतलब क्या होता है, सब पर सबसे पहले बिग बड़े प्रोग्राम को छोटे-छोटे प्रोग्राम में डिवाइड करना, फिर उसको इंटीग्रेट करना। और Object Oriented Programming क्या होता है, फॉलो बॉटम अप अप्रोच। ये Object Oriented Programming कौन सा अप्रोच फॉलो करता है, bottom up approach. Bottom up approach का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम छोटे-छोटे प्रोग्राम लिखते हैं, फिर उसको बड़े प्रोग्राम में कन्वर्ट करते हैं। तीसरे डिफरेंस की बात करते हैं, करते हैं तो क्या होता है, प्रोसीजरल प्रोग्राम में adding new data and function is not easy, यानी कि न्यू डेटा और फंक्शन को ऐड करना ईजी नहीं है, जबकि प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग में ईजी है। चौथा डिफरेंस की बात करें तो चौथा डिफरेंस है नो सिक्योर। जो प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग होता है वो सिक्योर नहीं होता। क्यों? क्योंकि इसमें डाटा हैंडलिंग नाम की टेक्निक नहीं होती है, जबकि इसमें होती है, तो ये सिक्योर होता है। और पांचवें डिफरेंस की बात करें तो पांचवा है function overloading is not possible. जो प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग होता है उसमें फंक्शन ओवरलोडिंग पॉसिबल नहीं होता है। फंक्शन ओवरलोडिंग क्या होता है, जैसे कि हम सेम नाम के कई फंक्शन बना देते हैं विथ डिफरेंट आर्गूमेंट, तो वो क्या कहलाता है, फंक्शन ओवरलोडिंग कहलाता है। जबकि हमारा Object Oriented Programming function overloading को फॉलो करता है, यानी इसमें फंक्शन ओवरलोडिंग पॉसिबल है। और एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग का क्या है, सी है, पास्कल है। और Object Oriented Programming का एग्जाम्पल कौन सा हो गया, जैसे जावा हो गया, सी प्लस प्लस हो गया और पाइथन हो गया। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep connected with all about learning.